बच्चे के मन में सवाल होता है कि Old वाली NCERT पढ़े या New वाली NCERT पढ़े, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको साफ साफ बता दूं कि आपने जो है New वाली NCERT ही पढ़नी है, लेकिन जो हिस्ट्री जो है उसके लिए आपको Old और New दोनों पढ़नी है, क्योंकि जो पुराने स्कूल के जो लोग होते हैं वो बोलते हैं नहीं Old पढ़नी चाहिए, Old is gold. लेकिन जो एग्जाम के पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं वो जानते हैं कि New NCERT जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन हिस्ट्री में ये थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। अगर मैं हिस्ट्री सब्जेक्ट की बात करूं तो उसके लिए आप लोगों को New और Old दोनों पढ़नी चाहिए। लेकिन अगर मैं पॉलिटिकल साइंस की बात करूं तो सिर्फ New NCERT, अगर मैं सोशल साइंस या सोशियोलॉजी की बात करूं तो New NCERT, ज्योग्राफी की बात करूं तो New NCERT, इकोनॉमिक्स की बात करूं तो New NCERT, सोशल साइंस की बात करूं तो New NCERT. तो इस बात का जो है आपको ध्यान रखना है कि New NCERT जो है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो जो है उसमें काफी जो चेंजेस जो हुए हैं उसका पूरा ध्यान रखा जाता है। तो इसलिए आप जो है New NCERT पढ़ें।